शौन दशीप इतना रियल काटून इतना रियल कैसे लगता था ये जब मुझे पता चला ना तो भाई कसम से क्या ही बताओ मेरे सारे बिलीफ्स चक्ना चूरो गए और आपके भी हो जाएंगे जब आप इस शो के बनने के प्रोसेस को अच्छे से जानोगे यो इस वीडियो में हम शौन दशीप के बारे में A2Z सब कुछ जानने वाले हैं किशनलाल, कैप्टन, शौन और शौन का पुरा फ्लॉग तो आपको यादी होगा और मजे की बात तो ये कि शौन दशीप को इस दुनिया में मौजूद 195 देशों में से 180 देशों में TV पर ब्रोडकास्ट किया जाता है और सबसे ज़्यादा मजे की बात तो ये कि इन 180 कंट्रीज में से मातर एक कंट्री ही ऐसा है जहां शौन दशीप को उसके ओरिजिनल फॉर्म में नहीं बलकि उस देश के लोकल लेंग्विज में कमेंट्री एड करके फिर टीवी पर एर किया जाता है और वो और कोई देश नहीं बलकि अपना इंडिया है ये अपने इश्यों को हिंदी में देखा होगा जिसमें स्क्रीन पर हो रहे हर एक चीज़ को शौन शारुक खान के हंदाज में समझाता रहता है और इसके हिंदी डालोग सच में बहुत मज़ेदारुआ करते थे सौरव चक्रबर्ती इन्होंने ही शौन दशीप के सभी एपिसोडस को हिंदी में नारेट करने का काम किया है और नो डाउट इन्होंने हम सभी को हसाने में कभी भी कोई कसर नहीं छोड़ी है चाहे वो ऑगी के सभी करेक्टर्स को अपनी आवाज दे कर की हो या मोटू पतलू और पकडम पकड़ाई के सभी करेक्टर्स को अपनी आवाज दे कर इन्होंने हर बार हमें हसाया और हमारे बचपन की दिनों को यादगार बनाया और सच बात यही है कि जब हम किसी के साथ जुड़ते हैं तो 50% से ज़्यादा तो हम उसके आवाज के साथ जुड़ते हैं वेल एक फ़न फेक्ट सुनो अमेरिकन अनिमेशन टॉम एजरी से इंस्पायड होकर फ्रांस वालोंने ओगी एंडड दे कॉक्रोचीज बनाई और ओगी एंड दे कॉक्रोचीज से इंस्पायर होकर इंडिया ने पकडम पकड़ाई बनाई और एक एक्स्टा फैक्ट यह कि इ इन तीनों के जैसे ही एक non-dialogue kit show तो है पर एक main difference ये है कि ये इन तीनों से थोड़ा अलग and interesting concept पर based है और उस concept का एक हिस्सा है इनको animate करने का process येस जहां इन तीनों को सिर्फ computer का use करके animate किया जाता है तो वही Shaun the Sheep stop motion and computer animation का mixture है तो ये तना must idea आखिर किसका था and Shaun the Sheep को create करने का पूरा process क्या है चलो उसे भी समझ लेते हैं ये नजारा है United Kingdom में स्थेत एक शहर प्रेस्टन का जहां 1958 में जन्न हुआ था Shaun the Sheep के creator Nick Park का UK के एक BBC रेडियो प्रोग्राम में interview देते समय Nick Park ने कहा था इस audio के नुसार हम कह सकते हैं कि Nick Park को बचपन से ही drawing and cartoons में बहुत ज़्यादा इंटरस्ट था यही नहीं इस interview में Nick Park ने ये बताया था कि जब वो 13 साल के थे तब उन्होंने अपनी मॉम के सायता से कई short films भी बनाई थी जिसके कारण उनका interest film and animation की दुनिया में बहुत ज़्यादा बढ़ गया था इसलिए आगे चलकर उन्होंने इंग्लैंड के National Film and Television School से अपनी studies complete की NFTS यानि National Film and Television School एक educational charity है जहाँ पर हर साल इंग्लैंड के students एक साथ मिलकर films and animations सीखते सीखते 1500 प्लस films बनाकर निकाल देते हैं ऐसा इसलिए क्योंकि ये school जो courses कराता है उसमें 10% तो theories होती हैं और बाकी 90% सिर्फ practicals एंड इसलिए इस school के सभी students पढ़ाई करते करते अपनी खुद की create की हुई stories को films and animation में तकदील कर देते हैं एंड सीम चीज निक पार्क ने भी किया था निक पार्क ने यहां पढ़ते पढ़ते एक बहुत मस्त शो को create किया जिसका नाम है Wallace and Gromit और यहां से असली कहानी शुरू होती है साल 1985 में निक पार्क ने एक British studio Ardman Animations में एक animator के रूप में job करना शुरू किया Well Ardman Animations एक ऐसी studio है जो clay animations का use करके films बनाती है Now clay animations को भी समझ लो See animations बहुत type के होते हैं जैसे traditional animations, computer animations, sand animations and stop motion या clay animations etc देखो animate करना मतलब किसी भी चीज में moment या motion लाना होता है तो यदि आप एक second का कोई 2D animation बनाना चाहते हो तो उसमें आपको 24 अलग-अलग frames draw करने होते हैं जिसे बाद में एक साथ देखने पर आपको उन drawings में बने characters में moments देखती है यहाँ एक fun fact सुनो, आप एक second के clip के लिए जितने ज़्यादा frames बनाओगे उतना ज़्यादा आपका animation smooth दिखेगा जैसे old American animations में एक second के लिए 60 frames बनाए जाते थी जिसके कारण उनका animation एकदम मक्खन की तरह चलता था और Japanese animators एक second के लिए 12 से 24 frames सी बनाते हैं जिससे उनकी animation के smoothness पर सीधा असर पड़ता है तो मैं इन सब को explain ना करते हुए आपको stop motion animation के बारे में बताता हूँ So stop motion इसे आप clay animation भी कह सकते हो क्योंकि इस animation टेकनीक में characters को draw करने की जगा उनका clay model बनाया जाता है जिसके बाद में एक second के animation के लिए कम से कम 24 बार अलग-अलग pose में photos क्लिक किये जाते हैं और उसके बाद उन 24 photos को एक साथ combine करके editing के थूँ एक second का animation बनाया जाता है तो अब आप समझ गए होगे कि Ardman Studio कैसे stop motion का use करके अपने सभी films बनाती है वापिस आते हैं निक पार्क के कहानी पर जब निक पार्क ने Ardman Studios जॉइन किया था तब स्टार्टिंग के कुछ सालों में उन्होंने animated TV ads जैसी कई छोटे-छोटे प्रोजेक्ट्स पर काम किया और 1985 से 1989 के बीच निक पार्क ने दो main प्रोजेक्ट्स पर काम किया नमबर वन क्रियेचर कमफर्ट्स निक पार्क के दोरा बनाए गई ये कैसी शॉट फिल्म थी जिसमें हर एक जानवर या जीब जनतों का इंटर्वियू लिया जाता था कि वो अपने घर में कैसे रहते हैं अपना जीवन कैसे बिताते हैं ऐसेक्टरा नमबर टू अग्रांड डे आउट विद वैलेस अंड ग्रॉमिट अग्रांड डे आउट भी एक शॉट फिल्म है जिसमें वैलेस एंड उसके पेट डॉग ग्रॉमिट की कहानी दिखाय जाती है नाउ ये दूनों शॉट फिल्म सी आगे चल कर बहुत बड़े फ्रेंचाइजी एंड मूवी सीरीज में बदल गए Creature Comforts निक पार को आडमन स्टूडियोस के दुआरा दिया गया एक प्रोजेक्ट था जो बाद में एक बहुत बड़ी फ्रेंचाइजी बन गई And A Grand Day Out with Wallace and Gromit निक पार का ही खुद का एक प्रोजेक्ट था जिस पर वो 1982 से काम कर रहे थे और आडमन स्टूडियोस जॉइन करने के बाद भी उस पर पार्ट टाइम वर्क करते रहते थे 1989 में A Grand Day Out के रिलीज होने के बाद ये लोगों के बीच इतना ज्यादा पॉपिलर हो गया कि Wallace and Gromit को लेकर इस फिल्म का पार्ट 2, पार्ट 3, पार्ट 4 और पार्ट 5 भी बना दिया गया ये कहना बिल्कुल गलत नहीं होगा कि Wallace and Gromit के सभी शॉट फिल्म्स ने निक पार्ट को बहुत ज्यादा पॉपिलरिटी दिलाई लिकिन निक पार्ट का एक और बहुत मस्त क्रियेशन अभी बनना बाकी था और वो था Sean the Sheep Sean का first appearance 1995 में आई Wallace and Gromit के third short film A close shape में हुआ था यदि आप Sean the Sheep के सचे फैन हो तो आप इस movie को बिल्कुल मिस मत करना क्योंकि इस पूरी movie का one of the main character अपना Sean ही है इस movie में एक बहुत पतला sheep यदि अपना Shawnee Wallace and Gromit के घर में घुस जाता है और पूरे घर में तोड़ फोड करके उनका जीना हराम कर देता है मैं आगे के story बता कर spoil तो ने करूंगा लेकिन इतना जरूर कहूंगा कि इस movie की ending देखकर आपको सच में लगेगा कि हाँ यार क्या movie थी मज़ा ही आ गया जैसे छोटा भीम का spin-off series Mighty Raju है शिंचन का spin-off series Super Hero है वैसा ही Wallace and Gromit का spin-off series Shaun the Sheep है जिसे साल 2007 में फॉर्स टाइम एक British TV चैनल CBBC पर broadcast किया गया उस दिन से लेकर आज तक इसके 77 मिनट के total 170 plus episodes बनाये जा चुके हैं अभी भी इसके new episodes बनने बंद नहीं हुए हैं अलग-अलग countries में इसे अलग-अलग channels पर दिखाया जाता है जैसे इंडिया में Niklodian channel ने Shaun the Sheep के rights acquired किये थे जिसमें उन्होंने हिंदी में commentary आड़ करके उसे अपने चैनल पर प्रसारित किया था बाद में Niklodian की sister channel Sonic पर भी Shaun the Sheep को air किया गया और मैंने first time Sonic पर ही इस show को देखा था आपने इस show को सबसे पहले कौन से चैनल पर देखा था comment में जरूर बताना वेल इस वीडियो को बनाने से पहले मैंने Shaun the Sheep के बहुत सारे episodes देखे कुछ Hindi में तो कुछ original language में मतलब without any dialogues एंड हाला कि मैं Shaun the Sheep के Hindi version के साथ बहुत ज़्यादा जुड़ा हूँ पर फिर भी मुझे इसके original series को देखने में ज़्यादा मजा आया आप भी एक बर दोनों versions को दोबारा देकर try कर सकते हो कि कौन सा version ज्यादा बेटर है हाँ देखने का जुगार तो हमेशा की दरह मेरे टेलिग्राम चैनल पर मिली जाएगा जिसे आप description में दिये गए link पर click करके join कर सकते हो Wallace and Gromit का spin-off series यानी Shaun the sheep इतना successful रहा कि इस series का भी एक spin-off series टिमी टाइम निकाल दिया गया जुकि Shaun the sheep के सबसे छोटे character टिमी को लेकर बनाया गया है एंड इस शो का target audience मेंली छोटे बच्चे हैं इसके साथ 2020 में Netflix जी ने Shaun the sheep के rights acquire करके इसके 6th season को produce करवाया जिसे वो अपने platform पर stream कर रहे हैं Well यदि आप इस वीडियो को 2021 में देख रहे हो तो आपके लिए खुश खबरी वो यह कि Shaun the sheep की एक new movie आने वाली है जो कि Christmas पर release होगी BTS of Shaun the sheep मैं आपको stop motion के बारे में पहले ही बता चुका हूँ जिसका यूज करके Aardman Studio अपने animation shows बनाती है और याप Shaun the sheep को भी stop motion टेकनीक का यूज करके बनाया जाता है ये एक clip देखो एक बार इससे देखने के बाद आपको पता चलिया होगा कि stop motion का यूज करके दो सेकिंड की एक complex clip बनाने में घंटो लग जाते हैं और Shaun the sheep के साथ भी ऐसा ही कुछ है Shaun the sheep को बनाने की शुरुवात होती है model making से ये है आर्डवन स्टूडियो का वो कमरा जहां Shaun the sheep के सभी characters के models बना कर तैयार किये जाते हैं Model making के बाद आता है art department जहांपर construction से जूड़ी चीजे बनाई जाती है चाहे वो कोई gun हो या कोई भी ऐसा material जिससे आप इस शो के character के द्वारा यूज करते हुए देखते हो वो सारी चीजे आर्ट डिपार्टमेंट में बनाई जाती है आर्ट डिपार्टमेंट के बाद आता है rigging वेल रिगिंग का मतले होता है किसी भी चीज को किसी equipment की help से एक जगह से दूसरे जगह पर move करना जब heavy constructions होती है तो आपने देखा होगा कि constructors कुछ rigors जैसे rope या crane का use करते हैं ठीक उसी तरह shon the sheep में भी characters को movement देने के लिए जितने भी तरह के rigors की ज़रूरत होती है उनको बनाने का काम rigging department करता है और एक बार character models, construction models and rigors तैयार हो जाएं तो उनकी help से animators animation करना शुरू करते हैं जिसमें animators का काम होता है अलग-अलग models को बार-बार adjust करके उनकी खूप सारी photos खीचना Finally, the last part is story and editing इस stage पर editors, storyboard के अनुसार सभी images को एक साथ जोड़ कर edit करने का काम करते हैं साथ-साथ voice actor के द्वारा दिये गए sounds and background music को add करने का काम भी इसी stage पर किया जाता है Shaun the sheep की अब तक दो full feature movies बनाई जा चुकी है And for your kind information, एक दिन में एक animator Shaun the sheep की सिर्फ 2 second तक ही animation ही कर पाता है And इसी के कारण Shaun the sheep की 2015 वाली movie बनाने में ही लग-बग 7 साल का वक्त लगा था वो भी जब 17 से 20 animators मिलकर काम कर रहे थे तब इस series के second season को Gareth Owen के under produce किया गया जिनका कहना है कि इस series को बनाया तो 427 age group तक के लिए है But in reality इससे 4287 age group तक के लोग enjoy कर सकते हैं And absolutely इसके एक episode को भी यदि आपने देखना शुरू कर दिया ना तो फिर आपका मन उसे छोड़ने को बिलकुल तयार ही नहीं होगा The learnings Nick Park की story से हमें जो एक सबसे बड़ी चीज सीखने को मिलती है वो ये है कि the great things are rarely achieved by just one person यदि आप Nick Park को दिखोगे तो उनोंने एक idea ये concept तयार किया चाहे वो Wallace and Gromit का हो या फिर Sean the sheep का एंड उस idea को reality बनाने में एक बहुत बड़ी team का हाथ था मतलब यदि Nick Park अकेले ही storyboard, model making, rigging, animation, editing और भी ना जाने कितने चीज़े यदि खुद से करने लगते तो बन गया होता Sean the sheep Obviously उनका concept concept ही रह जाता तो यहाँ पर importance हुआ team work का यदि आप अपनी एक team बना कर अपने goals को achieve करने की कोशिश करोगे तो obviously आप बहुत कम समय में ज्यादा efficiency के साथ अपने particular goal को complete कर पाओगे मतलब यदि आप भी एक घर बनाना चाहते हो तो खुद अकेले इंट और सिमेट लेकर शुरू मत हो जाओ अपनी एक team बनाओ और उन सब को एक specific काम assign करो और फिर देखो जो घर आप 50 साल में बनाने वाले थे वो कैसे team work के थूप 5 साल में बनकर तयार हो जाएगा अब यहाँ literal meaning मत निकाल ले ना कि मैं आपको घर बना नहीं कह रहा हूँ हरे नई भाई हो सकता है कि आपको भी कोई tv show कोई movie या खुद का कोई business बना कर खड़ा करना हो तो वो सब आप तभी कर पाओगे जब आपके पास भी एक team होगी conclusion के रूप में unity is strength when there is teamwork and collaboration wonderful things can be achieved यदि आप इस वीडियो से related कुछ पूछना चाहते हो तो आप मुझे मेरे instagram id animation underscore vice पर direct message कर सकते हो plus इन दोनों वीडियोस को भी जरूर देखना if you are new to my channel मुझे जरूर चाहते हो